हेलो फ्रेंड एंजल रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनान जा रहे हैं करेले की सबजी जिसको बच्चे भी खा सकते हैं मैंने करेले को नमक से बिगो के रखाता इसका चिलका निकाल दिया है मैंने इसका चिलके के भी हम पराठे बनाएंगे इसको भी फेकना नहीं है और यह सबजी बहुत ही स्वादिस्त और टेश्टी बनेगी इसको मैंने दोह लिया है एक घंटे पिगो के रखाता नमक के पानी से अब हम मसाला बनाएंगे एक चमच हल्दी लिया मैंने दो चमच लाल मिच पाउडर हींग नमक स्वाद के अनुसार दो चमच शक्कर अब गुड़ भी एड़ कर सकते हैं मैंने शक्कर डाला है लसुन इस तरह से में अंदर दरा पूट दिया है अब कि बस हरी मेच हो तो वह भी डाल सकते हैं हरा धनिया भी डाल सकते हैं एक निमून ने छोड़ा है मैंने अब मैं इसमें टामाटा डालूंगे इसको बारिक कटिंग किया है इससे करेले का कड़वापन कम हो जाएगा दनिया पावडर दो चमच अब यह सारा मसाला हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से अब हम करेले को भरेंगे अगर हमारे करेले बड़े हो तो साइच छोटी कर सकते हैं देखिए इस तरह से मैंने सारे करेले भर दिया है अब हम इसका तड़का लगाएंगे मैंने एक चमच ऑल डाला है आधी चमच राइदाना एक चमच जीरा जब यह मसाले जटक ने लग जाए तब एक एक करके करेले डालेंगे और तेल में ही फ्राय करना है आधी मिनट के लिए इसको दकल लगा के मैं इसको मिक्स कर लेती ह अब इसको आधी मिनट के लिए पकाना है तेल में ही फ्राय करना है देखिए इस तरह से और अभी हम डालेंगे आधी कुलास जितना पाने अब चाहिए ज्याधा पानी में डाल सकते हैं ज्यादा गलान हो तो में फ्राय को याथ पांच मिनट के लिए पकाना है इसको मीडियम आज पर ही रखना है एकदम अलब ज्यादा पानी रखना है में ज्यादा अब ही 5 निट हो गया और हमारे करेले में तेल भी छुटने लग गया है और पानी भी सारा जल गया है अब अगर रस्य वाले करना चाहते हो तो थोड़ा ज्यादा पन डाले सथ पाज़ी के सार करें बहुत ही स्वाधिष्ट और टेश्टी लगता है देखेएं हमारा करेला बच्छे भी ख़ा सकते हैं बिल्कुल बिकड़वा नहीं बनता है अगर मेरे वीडियों अच्छी लग एता कमेंड्स लाइक शेर सब्सक्राइब जरू करें पूरा वीडियो इतने कि एतन रिधना है